चंद्रदीव आप चिंता मत करिये आपने जो लंकेश को दिया था वो तो अमरित का लश हो ही नहीं सकता अनुमान ये दीव अमरित नहीं था तो क्या था अनुमान तुमने जो पिया है वो अमरित नहीं चंद्र लोग का जल है साधारन चंद्र जल बिना पात्तरता के कोई अम्रित गरहन नहीं कर सकता जो अम्रित गरहन करने के योग्य पात्तर होता है मात्तर वही अम्रित पान कर सकता है नाई गुरुदेव ये नहीं हो सकता पात्तर हूँ मैं सायोग्य पात्तर हूँ मैं मा शिव भग्त हूँ मैं मा तपस्वी रावन हूं मैं अम्रित ग्रैन कर सकता हूं मैं गुरुदेव देखे अम्रित में अभी भी उबाल आ रहा है देखे गुरुदेव ये अम्रित ही है गुरुदेव आपको फ्रम हुआ है लंकेश समुद्र से घिरिवी लंका में रहते हो फिर भी तुम्हें इस परण नहीं है कि पुरिमा और अमावस्या की रात्वरी समुद्र के जल में भी उफान होता है ये तो चंदर जल है इसमें तो और भी अधिक उफान होगा लंकेश मैं तुम्हारा गुरू गुरू के ग्यान पर कभी शंका नहीं करना चाहिए आपके ग्यान पर शंका नहीं किन्तु अपने ग्यान पर आत्मविश्वास करता है रावण ये सत्य है और मैं आपको अभी सिद्ध करके दिखा सकता हूँ जैने को इधार आओ जी जी लंकेश जी लंकेश जैने को अपने खड़क से मेरे उपर वार करो भर पूर वार करो जशानन ये क्या कर रहे हो तुम आप चिंता ना करें माते आपके पुत्र का कोई आहित भी नहीं कर सकता अम्रिधारी हो चुका है आपका पुत्र पुन्ह मुर्कता मत करो रावण बस बस कुरुदेव करो वार मुझ पर भरपूर वार करो मुझ पर मेरी डे पर वार करो गुरुदेव की बात मानो पुत्र ऐसा मत करो वार करो मुझ पर अन्य था मैं तुम पर वार करो हाँ वार करो वार करो वार करो वार करो वार अन्य थार वार ड़ तुम वार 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 कुछी एक्षान में ये सिद्ध हो जाएगा कि ये चंद्रलोग का साधारन जल नहीं अम्रत है जिसके प्रभाव से मेरी ये चोटें शीग रही ठीक हो जाएंगी कि ये चोटें इतना समय हो गया रक्त बहते हुए लंकेश अगर तुमने अमरित पान किया होता तो रक्त बहना बंध हो जाता छल किया है तुमारे साथ चंदर देवने किन्तु मैंने तो स्वैम अमरित कलश यहां से ले जाकर लंकेश रावन को दिया था फिर ऐसा कैसे हुआ स्वामी ये जो कुछ भी हुआ हनुमान के कारण हुआ जब हनुमान आपको यहां चंदर लोग ढूनते हुए आई थे और हम सभी अमरित की सुरक्षा को लेके बहुत चिंते थे तब हनुमान ने कहा चिंता मत कीजिए चित्रा माता इसका उपाई भी है मेरे पास मैं बताता हूँ आपको कि कैसे हो सकती है अमरित की सुरक्षा ये तुमने क्या किया हनुमान माता आप ही ने बताया था ना कि ये मंतरे किसी को स्मरण नहीं रहता इस पुस्तक से ही मंतरे का जाब किया जाता है हाँ किन्तु हनुमान तुमने तो मंतर का प्रिष्ठ अता कर अन्यस्थान पर रख दिया और इस प्रकार तो मंतर तुरुटी पूर्ण हो जाएगा और इससे क्या होगा जब कोई आपकी इच्छा के विरुधी अमरित ले जाने का प्रयास करेगा तो मंतर के दो शुक्त उचारण से उसे अमरित की नहीं जल की प्राप्ति होगी किन्तु हनुमार फिर अमरित कैसे प्राप्त होगा यदि आपको अमरित प्राप्त करना है तो स्मरण कर लीजिए मैंने पुस्तक के चतुर्थ प्रिष्ट को द्विति ये प्रिष्ट पर रख दिया है उसे पुना अपने स्थान पर रख देंगी तो मंत्र पुना ठीक हो जाएगा अर्थात हनुमान की बुतिमता के कारण लंकेश को अमरित के स्थान पर चंदर जल मिल गया हाँ स्वामी उस समय हमने अमरित की सुरक्षा के लिए उस मंत्र को ठीक ही नहीं किया था वास्तविक अमरित अभी वी चंदर लोग में सुरक्षित है अमरित रक्षक हो गए हनुमन देव काज में अर्पित जीवन दिया उपाय परमयोप्ती से गुन और ज्ञान भरी सुमती से रावन के छल पल का उत्तर नूतन नीति से दे रह कपिवर अंजनिलान नीति के सागर तुम्रे तेज से जगत उजागर आपकी आनुपस्तिती में रावन और उसकी असूरों से अमरित को सुरक्षित रखने के दृष्टी से यावश्यक था स्वामी। हनुमान तुमने मेरी शनी दर्शा से ही रक्षा नहीं की। मुझे घोरपाप से बचा कर मुझ पर बहुत बढ़ा उपकार किया है तुमने। चंद्रदेव यह सब जो हुआ है सब मेरी मा के अशिरवात के प्रतापसे ही हुआ है। तो राक्षेसों से सुरक्षा के लिए किया हनुमान तुमने अम्रित कलश की सुरक्षा केवल राक्षेसों से ही नहीं किये अपनी मा का भी बचन पून किया है तुमने अब तक तो रावन को ग्यात हो गया होगा कि वो अम्रित अम्रित नहीं केवल चंदर जल है हुआई! अम्रित के स्थान पर साधारन चंद्रजारी तेवताव तुम कर विश्वास करके कि तुम तरल हो, सच्चे हो मैंने बात बड़ी भूल के चंद्रजार! तुहे इस छल का परणाम भुकत ना होगा लंकेश पशानन रावर आ रहा होए तुम पुना मुर्कता करने जा रहो रावन जाओ! सर्व प्रतम अपना उप्चार कर आओ! स्वार्थ में अंधा होकर जब मनुष्य किसी से चालाकी करता है तो वो ये नहीं जान पाता कि कभी-कभी उसी की चालाकी उसके लिए संकट बन सकती है जैसा कि रावन के साथ हुआ! दूसरी और परमार्थ के लिए हनुमान के द्वारा की गई चालाकी ने अम्रित को अशुरों के हात में जाने से बचा लिया परमार्थ के लिए किया गया कारिय वो भले ही चालाकी हो किन्तु वो सफल होता है विजय सदैव सत्य की ही ہोती है मैं तुम्हारी माता का बहुत आभारी हूँ अनुमान तुमने उनके वचन को निभाया और मेरी शनी दशा से रक्षा हो पाई तुम्हारी माता को मेरा नमन हनुमान तुमने अपनी माता का वचन भली भाती पूर्ण किया है अब तुम शीग्र सुमेरू जाओ और अपनी माता का व्रत पून करो क्योंकि तुम यदी नहीं जाओगे तो उनका व्रत पून नहीं होगा हाँ चंद्रदेब माँ व्याकुलता से मेरी प्रतीक्षा कर रही होगी मुझे आग्या दे प्रणाम आप सब माताओं को भी प्रणाम मुझे आग्या दे माता सत्य है हनुमान जगत का संकट मोचक है बारुती संकट मोचन बन कर लिया स्त्रिस्टी का सब संकट हर मन में रख कर मा का ध्यान लोट रहे घर परम सुजान मंगल जननी जन्म भूमी का सुफल का पीश्वर नवल भूमी का तेजवंत हनुमंत की जय हो के सरी नंदन जय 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 हो ये गाथा बाबली हनुमत की रुचकर लीला राम भगत की जय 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 रगुनन नन्य राम जय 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 मामली हनुमा ओम चन चन्द्राय नामा ओम चन चन्द्राय नामहा ओम चन चन्द्राय नामहा जय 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 जयी जय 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 हो तो में चन्द्राय नामहा जय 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 को धरीं जय को अजना मैंने कहा था ना केसरी जी जिन चंदरदेव के दर्षन के लिए देवी अंजना ने अन्य जल का त्याग किया था उन्हीं के अमरित मई और शधियों से युक्त रश्कियां देवी अंजना को शक्ती प्रदाखते सत्य है रिशिवर अद्भूत है ये महापूर्णी मा की चंदर किरने मा मैं आ रहा हूँ पहुत कश्ट में होंगी आप मा किन्तो मैं आपका व्रत पून कराके शीग रही आपके सारे कश्ट में टादूंगा मैं आ रहा हूँ मा प्राणाम कालदेव कुछ छण ठैरो हनुमान मुझे तुमसे कुछ कहना है मुझे एक शमा करें कालदेव मेरी मा ने तीन दिनों से निर्जला व्रत रखा है अब माहापूर्णी मा के चंदर भी उधित होने को हैं मुझे शीगरे जाकर मुझे मा का व्रत पून कराना है मेरे बिनान का व्रत पून नहीं होगा अर्थाच तुम्हारे पास इतना भी समय नहीं है कि कुछ छण ठैर कर तुम मेरी बात सुन सको ऐसा नहीं है कालदेव मैं आपकी बात सुनूंगा तुम मेरी मा का एक एक शण कितना कर्ष्ट कारी बियतीत हो रहा होगा मुझे इस वक्त सुमयरु में होना चाहिए था कालदेव मुझे हगिया दे कालदेव मुझे जाना होगा रणा हनमान मैं तुम्हें समझाने आया था किन्तो ऐसा प्रदीत होता है कि तुम्हारे द्रिश्टी में काल का कोई मोल नहीं है अब तुम्हें ये ज्यात कराना पड़ेगा कि काल का क्या मोल होता है मा कवरत पूल कराने की शीगरता में मैंने काल देव के प्रती कोई अबत्रता तो नहीं कर दी मैं मा कवरत पून करा के शीगर काल देव के पास लोटकर उनसे एक शमा प्रात्ना कर लूँगा किन्तो अभी तो शीगर ही सुमेरू पहाचना मेरा एक मात्र उद्देश है अंजना हनुमान अपने उद्देश में सफल हो गया है देखो चंद्रदेव अपनी पून भवियता के साथ आकाश पटल में प्रकाशित हो रही है हाँ अंजना देखो चंद्रदेव हो गया है अब इनकी धर्शन करके तुम अपना व्रत पून करो पुद्दी मैं अपने पुद्र हनुमान के बिना कैसे अपना व्रत पून कर सकती हूँ उसने भी तुम रत रखा है हनुमान मा अंपने तुमान मा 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 हमारा हनुमान लोटा है अरजना मा मा आप ठीक तो है हाँ पुत्र अप मुझे अपने चंद्र की दर्शन हो गए मैं ठीक हो गए मा मैंने चंद्र देख की रक्षा करके आपके वचन को पून कर दिया है मैं जानती थी पुत्र कि तुम मेरे वचन का पालन करने के लिए कुछ भी कर सकते हैं मुझे तुम पर गर्व है पुत्र हनवान केसरी जी जो पुत्र अपने माता पिता के दाईत्यों को उनके वचन को पून करने के लिए प्राण प्राण से प्रयास करें उस पुत्र पर तो सारा संतार गर्व करता है माराच माराच क्या बात है माराच कालदेव कुछ विचलित से प्रतीत हो रहे हैं क्या हनुमान ने आपकी बात नहीं मानी हनुमान ने प्रत्रिती के नियम तोड़े हैं मुझसे ये भूल हुई कि मैंने उस समय कुछ नहीं कहा जब वो काल चेक्र को विपरीद दिशा में घुमा रहा था या फिर उस समय जब उसने मेरी तब भंग करने की उदरंड़ता की अनुमान ने अपने पुर्व काल में कई अनुचित कारे किये हैं जिससे नियम भंग हुए हैं यदि उससे नहीं रोका गया तो अनुचित कारे और भी बढ़ते रहेंगे अनुमान तुमने जो प्रकृती के विरुद्ध अनुचित कारे किया है वो तुम्हें दंड का भागी बनाता है तुम्हारे अनुचित कारे के लिए तुम्हें दंड भोगना होगा झाल झाल